हेलो भाई लोग आज मैं दुनिया के सबसे आजीब काम करने वाला हूँ वह डब दे को खोलना यानि अन्बॉक्सिंग तो आज हम करेंगे अन्बॉक्सिंग अन्बॉक्सिंग करने के लिए आज है मेरे पास 12 इंच का वूफर स्पीकर और इस स्पीकर को मैं लगाने वाला है नय हमँ ट्हेटर में मतलब मैं एक हमँद्याटर बना रहा हूं भास के ली उसी मंस्पीकर लगे गा बारा इंच एक बारा इंच का नगाँ का तो इस तरीकिगे का च्व चैंज मतलब यह सब सर्फ जो है मतलब साफ वॉफर के लिए हो गया मतलिब बेस यूनिट के लिए सारा स्वी करोलह का और म्यूजिक के लिए नॉर्मल स्पीकर यूज़ करूंगा, मतलब 4 इंच का नॉर्मल स्पीकर तो चलो भाई, इसको खोला जाए खोला जाए, खोला जाए, खोला जाए करी टा का सुष्याओ right sat कात्रब्स जाए, बाल जाए, और र झुना, थाए say शोभी ऑे साओ, खोलो, तो अ dirty युर्मल स्थी 10वा शोला, बेदा सुष्याओ эпशette तो यह रहा मेरा बीस्ट बारा इंची चलो मैं आपको डबे दिखा लेता हूं इस डबा के इस तरफ तो कुछ नहीं है इस तरफ है यह बार इंच बूफर स्पिकर और इसका इंपीडेंस है आठ होम अब मज़दार पार्ट पनी को फारना इससे में पनी को नहीं फारने वाला मैंने चाहता है ऐसा डाइफ्राम फटे पनी से वैसे नहीं निकलने वाला निकल गया तो अच्छी बात है नहीं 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 निकलेगा नहीं निकलेगा फारना परेगा अब एक हाथ से कैसे फार हुआ एक हाथ में कैमरा एक हाथ से फार जोने कोसिस कर देते हैं फट गया फट गया फट गया इसको पहले लगा लेका एक हाथ से काम करें बहुत दिकत होता है यार इधर पुची बग गया इसको अठाओ यहानी कारग चीज है इसके लिए तो यह रहा मेरा पन्नी इसके बहुत से लिए तो यह रहा बेसिकली इसके बैक में देखते हैं अब इसके साइज के अंदर छानी आप इसे लगा की यहाम मेरा हाथ और यह रहा है सक मेगनेट और या फिर इससे की यह रहा है और यहाहा है इसक वे शोड़ा है दो पिसके एस तरफ आप जमीन आसमान का अंता पता है कैमरे के सबसे बुरी बात ये होती है कि इस पर किसी चीज का साइज रियल साइज पता नहीं जलता अब इसका रियल साइज जब यहां पर होते तो ही देख सकते थे लेकिन फिर भी अच्छा है यहां लिखा हुआ है दो सचालिस वाट मैक्सिम है और नॉर्मल है 120 नॉर्मल कंजब्सन है और पीक है इसका 240 वाट और मैं इस पे जो इसको इसको ड्राइब कराने के लिए जो बोर्ड लगाने वाला हूं वह 500 वाट का है मतलब 500 और 3300 वाट पी-एम-पी हो है उसका इसका इंपीडेंस पहरे बता दिया चारों अब बात कर लएते हैं इस प्राइस की तो यह स्पिकर मैंने बाइक किया है मतलब 700 रुपे में 700 रुपे इंडियन करंसी बिसके लिए मैंने औरर किया था एक बूफर स्पिकर इस टाइप का सब बूफर बट एक सब बूफर मतलब 8 इंची का 1500 रुपे के आसपास देता है मतलब ज्यादा महंगा आता है तो मैंने सोचा कि क्यों एक नौर्मल स्पिकर ही ले लिया जाए बूफर में सब बूफर नहीं बूफर ले लिया जाए और उसी को यूज़ किया जाए नौर्मल बजट और ज्यादा बेहतर साउंड अब यही 12 इंची का स्पिकर अगर मैं किसी अच्छे कंपनी का लेता तो यह लगबाग दो से तीन हजार रुपे लग जाते है इसके लिए जबकि यह मुझे मिला है 700 रुपे में तो एक तरिके से अच्छा ही है यार यह कंपनी है MPS करके मतलब य यह लोकल कंपनी है लोकल कहने सकते हैं पता नहीं कौन सी कंपनी है लिकिन मतलब ज्यादा बड़ी कंपनी नहीं है बस यह बाझा हूँ तो गाइज ये हो गया इसका अनबॉक्सिन ओप यू लाइक अगर अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबाईए अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक बटन दबाईए सब्सक्राइब कीजे ताकि आप और देखें ऐसी वीडियो मेरे प्रोजेक्ट्स धन्यवाद